दानमंत्री ने जब टीका लगा तो कोई एक कुछनुमा महौल भी बनाया जैसे सेंस ओफ हूमर कहते हैं उन्होंने नेताओं पर कुछ टिपणी की और उसी के बदे नजर आज जो महमान हमारे साथ मौजूद है उनसे मैं आपका तारूफ कराऊंगा और बातचीत का सिलसला तो यहीं से शुरू होगा लेकिन बंगाल तक चला जाए तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं क्योंकि जो हमारे शो के एक खासियत यह है कि बात यहां से शुरू हुई है और कहां जाके रुखे तो बात करने वाले ही पताएंगे मुस्कूरा रहें कल मुलाकात होगी लगनव हैं आपसे कार्येस का रखने के लिए साथ मौजूद है जिजग बहुत बाहुत शुक्रिया सब्सक्राइब nord een का अ है कैसी हैние मैं अच्छा हूँ leading अच्छी और आप ने करा लिए या भी अभी नहीं कि तोड़ा सा भी वेट करना हुप कि ने नंबर आगया है तो अपक्र एंगे हम जा से तो लगते तो यओय है आप आगे हैं मैं नहीं DR बहुत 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 बधाई राजकुमार भाटी जी समाजवादी पार्टी का पक्ष्कन के लिए तक मुझूद यह तो कोई शकुर्व शुभा रहनी नहीं चाहिए और जो बातं थी है वो तो बिसार दीजिए और कि टीका लगाने का जो प्र प्रतीक बाई देखे प्रधान मन्तर जी ने वेक्सिन लगवा रहें हम लोगों की सबकी शुब कामना है प्रधान मंतरी जी हमेशा इसी तरीके से हस्ते मुस्कुर आते रहें हमारे याप पर उनके ठीका लगाने को लेकर के न हमें headline management करना है न हमें headline management का हिस्सा बनना है ना ही event management का हिस्सा बनना है सच बात यह कि करोड़ों लोगों को वेक्सिंग लगने के बाद प्रधान मंत्री जी ने वेक्सिन लगवाई स्वागत अब यहाँ पर प्रश्न कुछ गंभीर उठते हैं हम उनकी बात करना चाहते हैं हम ये बात जरूर करना पूछना चाहते हैं कि आज तक चाहे चेचक हो चाहे पोलियो हो चाहे जा हो चाहे काली खांसी हो चाहे तमाम तरीके की vaccination पिछले 70 सालों से हो रही है और सारी की सारी vaccination वो चाहे कांग्रेस की सरकार ने शुरुवात कियो हम कांग्रेस का पक्ष रखेंगे हम उनका उस से लेंगे भारती जनता पाल्टी कह सकती कि पुरानी जितनी भी है वो हमने भी उसी तरीके से उस परंपरा को निर्वाह किया ये पहली vaccine है जिसमें आप ये कह रहे हैं कि हम वारी कीमत है तो उन्होंने बाले हमने माल लिया तो 200 रुपए में वैक्सीन का टीका क्यों नंबर एक और नंबर दो अगर नो लॉस नो प्रॉफिट पर 200 रुपए की वैक्सीन आ रही है तो भारत की सरकारे 500 रुपए के आम आदमी को दे रही है लेकिन यही सीरम इंस्ट रुपए है यह किसकी जेव में जा रहा है यह कौन सा गड़बड घोटाला हो रहा है इसको जरा अगर बात करेंगे तो ज्यादा भेतर होगा प्रदानमंत्री जी ने वैक्सिन लगाई अच्छी बात है लेकिन अगर आप इस तिरान्वे रुपए किसकी जेव में जा रहा प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के अच्छे स्वास्ते की शुब कामनाएं दी और अपेक्षाकी की वो दिरगाईू रहेंगे पर आप यदि प्रतीक जी कुछ टिपणियां देखें चाहे वो कार्ती चिदाम्रम की टिपणी हो चाहे शशी थरूर की टिपणी हो या फिर आप हाल फिलहाल में अखिलेश यादव की टिपणी देखें नवाब मलिक की देखे NCP से तो एक चीज जो बहुत खुल के सामने आ रही है बड़े साफ और स्पश तरीके से वो ये